फ्रेंड्स, आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। फिर क्या चलते हैं किचन की तरफ। ये मैंने एक कटोरी बड़े वाले डॉलर वाले छोले लिए और उनको मैंने फुल नाइट भिगा दिया था, बहुत अच्छे से वॉश कर लिया। इधर मैंने गैस ऑन करके कुकर चढ़ा दिया है। देखिए कुकर को बहुत अच्छे से होने देंगे। अब इसमें थोड़ा सा आधा चम्मच हम जीरा डाल देंगे, क्योंकि ये थाली हम जो है जीरो ऑयल की बना रहे हैं। बिल्कुल इस थाली में मैं एक भी चम्मच क्या एक भी बूंद का तेल का यूज़ नहीं कर रही हूँ, ना रिफाइंड ऑयल ना तेल, बिल्कुल जीरो ऑयल में इस थाली को बना के दिखा रही हूँ। और हफ्ते में आपको ये एक बार थाली ज़रूर ट्राई करना है। तो मैंने खाली कुकर में आधे चम्मच जीरे को डाल दिया है और जीरे को बहुत अच्छे से चटकने देंगे, यानी कि जीरे को भुनने देंगे, क्योंकि तेल तो हमने डाला नहीं है, इसीलिए जीरे में अच्छी सी खुशबू आ जाए और अच्छा सा जीरा हमारा भुन जाए। इतना हमें जीरा भून लेना है कुकर में डाल के। यकीन मानिए ये थाली आपको ज़रूर बनाना है और बहुत टेस्टी बनती है। तो जीरा हमारा भुन गया था। इधर मैंने एक कटोरी डॉलर वाले छोलों को भिगा दिया था और उनको बहुत अच्छे से धुल के कम से कम एक ग्लास पानी सहित मैंने छोलों को भी डाल दिया और लमसम एक ग्लास पानी डाल दिया है, क्योंकि हमें ग्रेवी ज़्यादा नहीं चाहिए, इसीलिए मैंने एक ग्लास पानी डाल दिया है। इधर मैंने एक आलू लिया है, इसको कच्चा ही लिया है, छील के धुल के इसके छोटे छोटे पीसेस कट कर देंगे। देखिए इस तरीके से मैंने छोटे छोटे पीसेस को कट कर दिया है। अब इसमें हम और कुछ भी डाल देंगे, जैसे कि इसमें हम एक तेज़पात का पत्ता डाल देंगे और ये मैंने लौंगे डाल दी हैं दो लमसम, और हरी मिर्च डाल देंगे, दो तीन हरी मिर्च कट करके रखी थी और एक छोटी प्याज कट करके रखी, इसको भी डाल देंगे। अब मैंने प्याज को भी डाल दिया है। अब मैंने दो टमाटर पीस के रखे थे। देखिए टमाटर आपको पीस के ही डालना है, तभी छोलों में बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा और बिगर ऑयल के छोले बहुत टेस्टी बनेंगे। अगर आपने बना लिए तो आप उंगली चट करते रह जाएंगे। तो मैंने थोड़ा सा पानी और लगा दिया है, अगर मात्रा में देखेंगे तो आधा ग्लास पानी होगा। अब इसमें हम नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और आधे छोटे चम्मच से भी कम पिसी हुई हल्दी डाल देंगे, क्योंकि छोलों की मात्रा भी ज़्यादा नहीं है। और जब हम किसी चीज़ में ऑयल का यूज़ नहीं करते हैं तो हमें मसालों का बिल्कुल थोड़ा सा ही यूज़ करना होता है। तो आधे छोटे चम्मच से भी कम मैंने पिसी हुई हल्दी डाल दी है। अब इसकी हम लिड लगा देंगे और कम से कम इसमें छः विसल लगा लेंगे, क्योंकि छोले जो हैं वो बड़े वाले हैं, यानी कि डॉलर वाले, तो इसमें हमें छः या सात विसल लगा लेनी है, तभी हमारे छोले बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो आप यकीन मानिए ये थाली बहुत हेल्दी है, बहुत हेल्दी है। अगर आपने बना ली तो आप रोज़ बनाएंगे, मेरे कहने से हफ्ते में एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। देखिए इस तरीके से लिड लगा के अब इसकी बिसल आना शुरू हो गई है। एक बिसल आ चुकी है, अब ऐसे ही दूसरी बिसल भी आ जाएगी। मैंने कम से कम इसमें सात बिसल लगाई थी।
देखिए, इस तरीके से हमारी दूसरी बिसल भी आना शुरू हो जाएगी। तो दो बिसल आ चुकी हैं। आप इस थाली को ज़रूर बनाइएगा मेरे कहने से। मैंने इसमें ज़ीरो परसेंट भी ऑयल का यूज़ नहीं किया है। तो थाली तो बनाना ये बनती है, क्योंकि जिस थाली में बिल्कुल ऑयल ही ना पड़ा हो, ऑयल फ्री थाली हो, तो ऐसी थाली तो आपको ज़रूर बनाना चाहिए। तो देखिए तीसरी सीटी भी आ गई है, यानी कि बिसल अच्छे से आ गई है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और कम से कम मैंने इसमें सात बिसल लगाई थी, क्योंकि छोले सात सीटी में बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो आप बताइएगा आपको मेरी वीडियो कैसी लग रही है, लेकिन आपको इस थाली की वीडियो फुल्ली वॉच करनी पड़ेगी। चौथी सीटी भी देखो आपके सामने आ गई है, फुल वॉच करनी पड़ेगी तभी आपको पता चलेगा कि जीरो ऑयल में थाली कैसे बनके तैयार होती है। अगर हमारे यहाँ ऑयल ना हो तो हम खाने को कैसे बना सकते हैं। तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, अगर घर में ऑयल ना हो फिर भी आपका खाना बन सकता है। ये देखिए पांचवी सीटी भी आ गई है, गैस को ऑफ कर दिया है। या लमसम इसमें मैंने सात सीटियाँ लगाई थी। अब कुकर को ठंडा होने के बाद इसकी लिड हटा के चेक कर लेते हैं। देखिए कलर भी कितना बढ़िया आया है और छोलों को मैंने चेक करके भी दिखाऊंगी तो बिल्कुल सॉफ्ट हो गए थे। इसको थोड़ा सा मैसी मैसी कर देते तो हमारा पानी भी अलग नहीं होगा और छोलों में बहुत अच्छे सी ग्रेवी बन के तैयार हो जाएगी। देखिए छोले हमारे बहुत अच्छे से गल गए हैं। मुझे तो अभी भी यकीन नहीं हो रहा है कि, कि बिगर तेल के छोले कैसे यम्मी बन के तैयार हो गए, लेकिन भाई बने तो बहुत बढ़िया थे, सब उंगलियां चट करते रह गए। तो ऐसी थाली तो आपको भी बनाना चाहिए कि जिसमें एक बूंद ऑयल भी ना लगाया हो और अच्छी सी थाली बन के हमारी तैयार हो गई हो। घर में सभी बहुत खुश हो गए थे। ऐसे मैंने मैसी मैसी कर लिए छोले। अब मैंने गैस को ऑन कर दिया है। अब इसमें कुछ मसाले डाल देंगे। आप अगर कुछ एक्स्ट्रा मसाला भी खाते हो और डालना चाहते हो तो आप अच्छे से डाल सकते हैं। ऐसा नहीं है कि अगर आप कोई मसाला डालेंगे तो सब्ज़ी हमारी ख़राब हो जाएगी। अगर आप मन मुताबिक कोई मसाला पसंद करते हैं तो आप डाल सकते हैं। ये मैंने गोल्डी का कश्मीरी मिर्च ली है, इसको डाल देंगे आधे चम्मच, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। और ये मैंने गोल्डी के मीट मसाले का पैकेट लिया है। आप चाहें तो छोले मसाले का भी ले सकते हैं, किंग मसा, कि, मसाला किंग जो भी आप यूज़ करते हैं उसको भी ले सकते हैं। अब इसको भी आधे चम्मच डाल देंगे, इसे बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा। तो आधे चम्मच मैंने कस्तूरी मिर्च डाल दी है जिससे कलर आ जाएगा, और आधे ही चम्मच ही मैंने मीट मसाला डाल दिया। और ये आधे छोटे चम्मच मिर्च डाल दी है, जो हमारी घर में यूज़ होती हैं तो थोड़ी सी तीखी होती हैं, उस मिर्च को डाल दिया। देखिए कलर भी कितना बढ़िया सा आ गया है। अब इसको हमें कुछ भी नहीं करना है, एक खौल आने देना है, क्योंकि सीटियाँ हमारी बहुत अच्छे से लग के तैयार हो गई हैं। छोले में कलर भी बहुत अच्छे से आ गया, कुक भी बहुत अच्छे से हो गए हैं, तो कम से कम खूब अच्छे से खौल आ जाना चाहिए। तो जो हमने बाद में मसाले डाले हैं वो भी इसमें अच्छे से कुक हो जाएंगे। तो इस तरीके से मेरे जो भी छोले बन के तैयार हो गए हैं। ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे। देखिए आपके सामने मैंने प्रूफ बाई दिखाया है, ऑयल का यूज़ नहीं किया है। कितने बढ़िया छोले बन के तैयार हो गए, कलर भी परफेक्ट आया है और ग्रेवी भी बिल्कुल परफेक्ट आई है। तो बने ना यम्मी छोले। तो इस तरीके से मेरे एक सब्जी बन के तैयार हो गई है। देखिए इसको मैंने एक डोंगे में ट्रांसफ़र कर लिया है, जो देखते ही मुंह में पानी आ रहा था, सबने बहुत तारीफ़ की थी। अब इधर हम मिक्स सब्जी बना लेते हैं। तो मिक्स सब्जी भी हम जीरो ही ऑयल की बनाएंगे। एक बैगन लिया है, दो आलू लिए हैं, शिमला मिर्च ली है, टमाटर लिया है, प्याज कट कर ली है। इनको मैंने बहुत अच्छे से कट करके वॉश कर लिया है। फिर उसी कुकर को चढ़ा दिया है। अब इसमें आधे चम्मच फिर जीरा डाल देंगे। जीरा आप थोड़ा सा कुकर गर्म हो जाए तभी डालिएगा, इससे जीरा हमारा बहुत अच्छे से चटक जाएगा, कच्चापन भी नहीं रहेगा और सब्जी में भुने हुए जीरे का बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। इससे सब्जी में बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो यकीन मानिए आप मेरे कहने से ऐसी सब्जी ज़रूर बनाइएगा जिसमें ऑयल भी ना हो और बहुत अच्छे से बन के हमारी सब्जी तैयार हो जाए। तो जीरे को थोड़ा चटकने देना, जिससे जीरा भी भुन जाए और बहुत अच्छे से फ्लेवर आ जाए हमारी सब्जी में। तो जीरा भूनने में थोड़ा समय लगाइएगा, जिससे जीरा हमारा बहुत अच्छे से भुन के तैयार हो जाएगा। अब हमने टमाटर पीस के रखे थे, दो टमाटर डाल देंगे पिसे हुए। जब ऑयल नहीं होता है तो हमारे मसाले जलने जल्दी लगते हैं, तो उसमें आपको एक प्रोसेस ज़रूर ध्यान से करना है कि कंटिन्यू चलाते रहना है और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाना है। तो मैंने पहले दो टमाटर के पिसे हुए डाल दिए थे, उसका पेस्ट डाल दिया, फिर थोड़ा सा पानी डाल दिया। अब इसमें थोड़े से मसाले डाल देंगे, आधे चम्मच पिसी हुई हल्दी डाल देंगे, आधे चम्मच पिसी हुई मिर्च डाल देंगे और एक चम्मच पिसा हुआ धनिया डाल देंगे। जब हम किसी में ऑयल का यूज नहीं करते हैं तो उसमें हमें मिर्च की मात्रा को कम रखना चाहिए, क्योंकि ऑयल डालने से मिर्च की थोड़ी दब जाती है, लेकिन अगर आप ऑयल नहीं डालेंगी तो उसमें मिर्च की क्वांटिटी को थोड़ा कम रखना पड़ता है। ये मैंने गोल्डी मीट मसाले का पैकेट लिया था, वो भी आधे चम्मच डाल दिया है, और कस्तूरी मिर्च ली थी, इसको भी आधे चम्मच डाल देंगे। ये कलर बहुत अच्छा देती हैं। अब इसको अच्छे से भून लेंगे। पहले हम इसमें नमक डाल देंगे थोड़ा सा स्वाद अनुसार। अब इनको स्लो गैस कर देंगे और बहुत अच्छे से मसाले को भून लेंगे। देखिए इस तरीके से टमाटर में मैंने मसालों को बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया है और बहुत अच्छे से मसालों को भून लेंगे। देखिए इस तरीके से मैंने मसालों को बहुत अच्छे से भून लिया है। मसाले को भूनने में मुझे आधा एक मिनट का समय लग जाएगा और धीरे-धीरे भूनने देंगे मसाले को।
बस आपको कंटिन्यू चलाते रहना है, इससे मसाला हमारे जले ना और जलने पे थोड़ी सी पानी की छींटे मार देनी है, लेकिन मसाला आपको बहुत अच्छे से भून लेना है। ये प्रोसेस आपको बहुत अच्छे से करना है, इससे सब्जियों में कच्चापन भी नहीं रहेगा और सब्जी में टेस्ट भी बहुत अच्छा सा आ जाएगा। अब जो हमने सब्जियां कट करके रखी उन सब्जियों को हम डाल देंगे। बैगन, आलू, शिमला मिर्च, टमाटर, इनको डाल देंगे और मसाले में बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। जो हमारे मसाले हैं उनमें अपनी इन सब्जियों को बहुत अच्छे से चला लेंगे, जिससे आलू, शिमला मिर्च, टमाटर, बैगन हमारे मसाले में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएं। देखिए इस तरीके से उलट पलट कर लेंगे और बहुत अच्छे से सब्जियों को चला लेंगे। कितने बढ़िया से मसाले में सब्जी हमारी भुन के तैयार हो गई है। अब इसमें हमें पानी का ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, क्योंकि हम कुकर में सब्जी बना रहे हैं तो मात्र हमने इसमें एक चम्मच पानी ही लगा दिया है। इतना पानी बिल्कुल परफेक्ट है, ज़्यादा पानी मत लगाइएगा, सब्जी बिल्कुल अलग टेस्ट भी नहीं आएगा। अब हम लिड लगा देंगे और इसमें हमें ज़्यादा बेसन लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सब्जियां सारी सॉफ्ट हैं, खाली हमें थोड़े से आलू को गलाना है। तो इसमें हमें कम से कम दो बेसन लगानी, ज़्यादा बेसन लगाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, नहीं सब्जी घुट सी जाएगी और टेस्ट नहीं आएगा। एक सीटी आ गई है, अब हम दूसरी बिसल आने का इंतज़ार करते हैं। यकीन मानिए, आप बस इतना कीजिए कि मेरी वीडियो को फुल वॉच करने के बाद आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा कि बिगड़ तेल की सब्जी या खाना कैसा बनता है, कैसा लगता है, क्योंकि बिगड़ तेल का खाना कोई भी नहीं खाता है। इसीलिए मैंने एक बार ये थाली बना के ट्राई की तो मेरे यहाँ तो सबको बहुत पसंद आई थी। मेरे बच्चे कह रहे थे मम्मी इनको हफ्ते में एक बार ज़रूर बनाइएगा। इस तरीके के हेल्दी थाली भी हो जाती है और हमारे शरीर में ऑयल की मात्रा वैसे भी बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि हम लोग पूरे दिन कुछ ना कुछ खाते हैं, दाल सब्जी, तो ऑयल तो जाता ही जाता है। तो हफ्ते में आप ऑयल फ्री होकर एक थाली बना सकते हैं। तो देखिए इसका भी कलर कितना बढ़िया आया है, बिल्कुल मिक्स सब्जी मेरी बन के तैयार हो चुकी है। इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी थी। अगर आपको लगे कि आपको थोड़ा सा चटपटा खाने की ज़रूरत है तो आप थोड़ा सा गरम मसाला डाल दीजिए, लेकिन मैं थोड़ा चटपटा कम खाती हूँ तो मैं इसमें और कुछ नहीं डालूंगी, ऊपर से हरा धनिया डाल दूँगी। तो इस तरीके से मेरी एक मिक्स Veg बन के तैयार हो चुकी है। तो दो सब्जियाँ मैंने बना ली, छोले भी बन के तैयार हो गए, मिक्स सब्जी भी बन के तैयार हो गई है। अब मैं इसको एक बॉल में निकाल के आपको पास से दिखाती हूँ कि कलर भी कितना बढ़िया आया है। आप इस बात की टेंशन ना लें कि घर में ऑयल नहीं होगा तो खाना नहीं बनेगा। तो घर में अगर ऑयल नहीं भी हो तब भी आपका खाना बहुत अच्छा बनेगा। देखिए इस तरीके से मैं आपको एक बॉल में ट्रांसफ़र करके दिखा रही हूँ कि देखने में सब्जी कितनी बढ़िया लग रही है।
बस नमक मिर्च अगर हल्का हो तो आप थोड़ा सा मिर्च मसाले ऊपर नीचे कर सकते हैं, लेकिन सब्ज़ी के टेस्ट में कोई भी कमी नहीं है। यकीन मानिए, मेरे कहने से आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आप ज़रूर बनाइएगा। और मेरी वीडियो को फुल वॉच करना तो आपको पता चलेगा कि बिगर ऑयल के खाना हम कैसे बना सकते हैं। तो वही कुकर मैंने फिर धुल के चढ़ा दिया है और मेरी दो सब्जियाँ बन के तैयार हो गई हैं ऑयल फ्री। फिर मैंने कुकर को गर्म करके आधे चम्मच जीरा डाल दिया है, लौंग डाल दी है, तेज़पात का पत्ता डाल दिया है और इनको बहुत अच्छे से चटकने देंगे, यानी कि जीरे को, लौंग को, तेज़पात के पत्ते को बहुत अच्छे से चटका लेंगे। बस जीरे का प्रोसेस यही है कि जीरे को हमें बहुत अच्छे से भून लेना है। अगर जीरा नहीं भुनेगा तो जीरे में भी कच्चापन रह जाएगा और हम जो सब्ज़ी बनाएंगे वो अच्छी नहीं बनेगी। अब मैंने एक गिलास चावल को पंद्रह मिनट पहले ही भिगा दिए थे, तो एक गिलास चावल लिए मैंने। ये मैं जीरा राइस बना रही हूँ, बिगर ऑयल के बना रही हूँ, इसमें भी मैंने एक बूंद ऑयल नहीं लगाया है। अब मैंने एक गिलास अगर चावल लिए तो मैं एक ही गिलास पानी लगाऊंगी। देखिए एक गिलास मैं पानी लगा दूंगी इसमें और थोड़ा सा हम इसमें नमक डाल देंगे, कम से कम एक चौथाई चम्मच से भी कम। इसको अच्छे से चला लेंगे और इसकी लिड लगा देंगे। और ये इस तरीके से मैंने एक गिलास चावल में एक गिलास पानी लगा दिया है। ये मेज़रमेंट परफेक्ट है। आप कभी चावलों को पंद्रह बीस मिनट भिगा देने के बाद अगर चावल बनाएं और पानी का मेज़रमेंट नहीं कर पाएँ तो जितने चावल लिए आप उतना पानी डालेंगे तो आप यकीन मानिए परफेक्ट चावल बनके तैयार हो जाएंगे। तो इस तरीके से मैंने जीरा राइस को मैं भी बिल्कुल आधे चम्मच का एक बूंद भी ऑयल का यूज़ नहीं किया है। अब इसकी मैं लिड लगा देती हूँ और एक बिसल आने तक हम पका लेंगे। आप चाहे तो दो भी लगा सकती हैं। तो इस तरीके से इसमें बिसल आने देते हैं। इधर मैं बूंदी का रायता बना लेती हूँ। तो मैंने एक छोटा सा बाउल लिया है। अब इसमें मैं दही को निकाल लेती हूँ। कम से कम दो तीन बड़े चम्मच मैं दही ले लूँगी, क्योंकि ज़्यादा बूंदी नहीं है मेरे पास। रायते की क्वांटिटी हम थोड़ी ही रखेंगे। इस तरीके से इसको बहुत अच्छे से दही को फेंट लेंगे। फिटे हुए दही का रायता बहुत अच्छा बनता है। तो इस तरीके से मैं दही को भी फेंट लूँगी। देखिए इस तरीके से मैं दही को बहुत अच्छे से फेंट लूँगी। अब हमने जो बूंदी ली है, अब इस बूंदी को हम इस दही में डिप कर देंगे। देखिए पूरी बूंदी को हम इस दही में डाल देंगे और इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे, उलट पलट कर लेंगे। अगर आपको लगे कि हमारा रायता गाढ़ा हो गया है तो आप बिल्कुल ताज़ा दूध डाल दीजिए, इससे रायता बहुत अच्छा बनेगा। तो अब इसमें हम कुछ मसाले डाल देते हैं। ये मैंने जीरा डाल दिया है आधे छोटे चम्मच से भी कम। हरा धनिया डाल देंगे, कुटी हुई मिर्च डाल देंगे और नमक डाल देंगे। आप चाहें तो और भी मसाला डाल सकते हैं, आप जो पसंद हो, लेकिन मेरे यहाँ कुटी हुई मिर्च और नमक भी डाल देंगे तब भी रायता बिल्कुल चट हो जाता है। तो इस तरीके से कुटी हुई मिर्च डाल दी है। अब यम्मी सा मैंने बूंदी का रायता बना के तैयार कर दिया है। तो देखिए ये रायता भी मेरे यहाँ बन के तैयार हो चुका है।
अब इधर हम चावल देख लेते हैं, यानी कि कुकर खोल के गैस को देखो बिसल आ गई है, गैस को ऑफ कर देंगे। अब इसकी कुकर को ठंडा होने देंगे। देखिए ठंडा होने के बाद मैंने देखा कितने बढ़िया राइस बन के तैयार हुए हैं बिगर ऑयल के। देखिए बिल्कुल अच्छे से फरारे फरारे बिल्कुल राइस बन के मेरे तैयार हो चुके हैं। देखिए कितने बढ़िया कुक हो गए हैं। तो ये भी मैंने एक बूंद तेल का यूज़ नहीं किया है और बढ़िया से जीरा राइस बना के मैंने तैयार कर लिए हैं। अब हम चपातियाँ बना लेते हैं। आटे को मैंने पहले से ही गूँथ के रख दिया था, इससे आटे में बहुत सॉफ्टनेस आ जाएगी। गैस ऑन करके मैंने तवा चढ़ा दिया है, तवा को अच्छे से होने देंगे। अब हम अपनी रोटी डाल देंगे। पहले एक साइड रोटी को बहुत अच्छे से सिक जाने देंगे। रोटी जब एक साइड अच्छे से सिक जाती है तो वो रोटी बहुत अच्छी बनती है, सॉफ्ट भी बनती है और थोड़ी सी रोटी में कच्चापन नहीं रहता है। तो इस रोटी को एक साइड अच्छे से सिक जाने देंगे। सिकने का मतलब ये नहीं कि इसको बहुत सेकना है, यानी कि चित्ती अच्छे से आ जाएगी, एक साइड बहुत अच्छे से सेक लेनी है। अब अपनी रोटी को पलट देंगे। देखिए इस तरीके से, ये भी नहीं कि मैंने बहुत ज़्यादा रोटी को सेका हो, तो इस तरीके से अब हमने पलट दी है। अब इस साइड भी बहुत अच्छे से सेक लेंगे जब तक हम अपनी दूसरी रोटी को बेल के तैयार रख लेते हैं। तो आप बताइए कि आपको मेरी थाली कैसी लग रही है जीरो ऑयल की। मेरे यहाँ तो सबको बहुत पसंद आई थी। तो अगर आज आपको मेरी थाली पसंद आ रही हो जीरो ऑयल की तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करना। और ऐसे ही मैं आपके साथ अच्छी अच्छी वीडियो शेयर करती रहूँगी और लाती रहूँगी। बस आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करना, क्योंकि जब हम कोई वीडियो बनाते हैं तो इसके पीछे बहुत मेहनत होती है। आप लोग सोचते हैं बस बनाई और यूट्यूब पर डाल दी, ऐसा नहीं होता। उसके पीछे कम से कम पाँच छः घंटे से भी ज़्यादा की मेहनत होती है। तो उसी हम लोग तो इतनी मेहनत करते हैं, तो आप हमारी वीडियो को थोड़ा सा भी वॉच करेंगे, लाइक करेंगे तो हमारा हौसला भी बढ़ेगा और हम और वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे, अच्छी अच्छी वीडियो लाने की। तो इस तरीके से मैं वन बाई वन चपातियाँ बनाती जा रही हूँ और आपको दिखाती जा रही हूँ। तो मैंने तीन सब्जी, एक रायता और चपाती, बिल्कुल बिगर ऑयल के एक फ्री ऑयल फ्री थाली बनाई है। कभी-कभी हमें डॉक्टर लोग भी मना कर देते कि ऑयल बिल्कुल यूज़ मत करना, तो आप इस तरीके से कोई भी सब्ज़ी बिगर ऑयल की बना सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हमारे मन में भ्रम होता है अगर तेल नहीं होगा तो हमारे खाना ही नहीं बनेगा, ऐसा मत सोचिएगा। तेल हो या ना हो, लेकिन अगर हमें तेल नहीं डालना है तो हम उस सब्ज़ी को बना सकते हैं। बस थोड़ा सा हमें मेहनत करनी है कि उस सब्ज़ी को हम कैसे बिगर ऑयल की अच्छी बना सकते हैं, बस इतना हमें सोचना है। इतना सोच लिया तो आपकी ऑयल फ्री थाली बनके तैयार हो जाएगी।
तो वन बाई वन मैं चपातियाँ भी सेकती जा रही हूँ, चपातियाँ भी मेरी बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट बन रही हैं। इसकी मैं एक ही ट्रिक अपनाऊंगी कि आप आटे को पहले आधे घंटे पहले गूँथ के रख दीजिए, पानी की छींटे लगा दीजिए और एक रुमाल से आटे को ढक के रख दीजिए। इससे रोटियों में सॉफ्टनेस भी बहुत रहेगा और रोटियां बिल्कुल सफ़ेद बन के आपकी तैयार होंगी। क्योंकि जो आटा है मारने के बाद बहुत अच्छे से फूल जाता है, एक चिकनावट और लोच आ जाती है आटों में, वो आना बहुत ज़रूरी है। तो वो आप आटे को आधे घंटे जब रेस्ट देंगे तभी आती है। तो रोटियां अगर आपको सॉफ्ट बनानी है तो आप ये ट्रिक ज़रूर अपनाइएगा कि रोटियां बनाने से पहले आप आधे घंटे पहले आटे को लगा के रख दीजिए और पानी की छींटे मार के रुमाल से ढक दीजिए। उसके आप फिर उसकी मलाई कीजिए, उसके बाद आप रोटियां बनाइएगा। देखिए मलाई जैसी रोटियां बन के आपकी तैयार होंगी। मेरे यहाँ तो हम लोग यही ट्रिक करते हैं, हम लोग कुछ भी नहीं डालते हैं, तो इससे रोटियां हमारी बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट बन के तैयार हो जाती हैं। रोटी अगर आपकी एक आध नहीं भी फूलेगी तो वो रोटी भी आपकी चौबीसों घंटे मुलायम बनी रहेगी। अब मैं आपको थाली लगा के दिखा देती हूँ और सब्जी में बिल्कुल टेक्सचर सहित दिखाती हूँ। देखिए छोले मैं कटोरी में जब ट्रांसफ़र कर रही हूँ तो आपको इसलिए दिखा रही हूँ, देखिए कितनी बढ़िया लग रही है। ऐसा नहीं है पानी अलग हो छोले अलग हो कि हमने ऑयल नहीं डाला है तो हमारी सब्ज़ी अच्छी नहीं बनेगी। देखिए यम्मी से छोले बन के तैयार हो गए हैं। अब मैं आपके सामने मिक्स Veg भी लगा देती हूँ। मिक्स Veg भी मैं आपको बिल्कुल लगा के दिखाती हूँ। देखिए कितना बढ़िया कलर आया है सब्जी का। कभी-कभी हम कितना तेल कितना मसाला यूज़ करते हैं तब भी हमारी थाली हेल्दी नहीं बन पाती है, लेकिन इसमें देखिए मैंने कम मसाले कम ऑयल, बिल्कुल ऑयल का यूज़ ही नहीं किया है। कम तो कोई बात ही नहीं होती है, बिल्कुल ऑयल नहीं यूज़ किया तब भी मेरी थाली बहुत बढ़िया बनी थी, सबने बहुत तारीफ़ की थी। तो अब मैं ये रायता भी लगा देती हूँ बूंदी का, और जो मैंने जीरा राइस बनाए थे उनको भी लगा देती हूँ। देखिए मैं कटोरी से जीरा राइस लगा रही थी लेकिन फैल गए, तो कोई बात नहीं, हम इसको ऐसे ही लगा देते हैं, हाथों से सही कर देंगे, कोई बात नहीं। बिखरे बिखरे चावल बन के तैयार हुए तो वो बिखरेंगे तो है ही। तो इस तरीके से मैंने अपने चावलों को भी लगा दिया है। अब मैं आपको चपातियाँ दिखा देती हूँ। देखिए इसमें मैंने बिल्कुल भी रोटियों में घी नहीं लगाया है, प्लेन रोटी है बिल्कुल। चपातियाँ भी लगा दी हैं और मेरे पास सलाद थी प्याज और हरी मिर्च की, उस सलाद को भी लगा देंगे। तो इस तरीके से मेरी ऑयल फ्री थाली बन के तैयार हो गई थी। जब मैंने अपने बेटे के पास लेके गई तो ये थाली देख के वो बहुत खुश हुआ, क्योंकि वो बहुत कम ऑयल खाता है। तो कह रहा मम्मी ये थाली बहुत अच्छी बनी थी, आप इसको हफ्ते में एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो आप बताइए जब मेरा बच्चा ऐसे कमेंट्स करता है तो आपने अगर अपने घर में बनाती तो कोई ना कोई आपके यहाँ भी ऐसे कमेंट ज़रूर करेगा। तो मेरे कहने से हफ्ते में एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। मैं हफ्ते में अब एक बार ज़रूर बनाती हूँ जिसमें ऑयल का बिल्कुल यूज़ नहीं करती हूँ, बिल्कुल हेल्दी थाली है। आप जो सब्जी बनाएं, मैं आगे और भी ऑयल फ्री सब्जियाँ लेके आऊँगी, आपको दिखाऊंगी। तो पसंद आई हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करना और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और मैं सोच मैं आगे आपके साथ और ऑयल फ्री थालियाँ लाऊंगी, लेकिन जाते जाते like subscribe, thanks for watching. फिर मिलेंगे नई रेसिपी।